नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पेप मैं हूँ आपका दोस्त शुबम मिश्रा तो IPL 2024 में लीग स्टेज के सभी 70 मैचेस कम्पलीट हो चुके हैं तो लीग स्टेज एंड हो जाने के बाद हमें चार टीम्स मिल चुकी हैं जिनोंने प्ले आपस में ओफिशली कॉलिफाय कर लिया है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको IPL 2024 के प्ले आपस का कम्पलीट शेडियूल बताने वाला हूँ कि आखिर वो कौन सी चार टीम्स हैं जिनोंने फ्ले आफस में ओफिशली कॉलिफाय किया है जबकि प्ले आफ में किस टीम का मुकाबला किस टीम के साथ कब होगा और ये सभी प्ले आफ मैचस कितनी बचे से स्टार्ट होंगे कौन से वेन्यू पर खेले जाएंगे आस तक जरूर देखेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशल बेल ओन कर लें ताकि आपको क्रिकेट और IPL से जुड़ी ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो और अपडेट्स लगातार मिलती रहें दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दू कि अगर आप IPL 2024 से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूस और अपडेट्स इसके लावा IPL 2024 के प्ले ओफ मैचस की फाइनल पिच रिपोर्ट, मैच प्रेडिक्शन और फाइनल फैंडेसी टीम पाना चातो तो आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जोइन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लावा कमेंट बॉक्स में सबसे उपर बिंड मिल चाएगा लिंक पर क्लिक करके आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जोइन कर स जिसने points table को number 1 पर finish किया है 20 points के साथ जबकि दूसरी team है Sunrisers हैत्राबाद जिसने points table को number 2 पर finish किया है 17 points के साथ इसके लावा तीसरी team है Rajasthan Royals जिसने points table को number 3 पर finish किया है 17 points के साथ इसके लावा चौती और आखरी team है Royal Challengers Bengaluru जिसने points table को number 4 पर finish किया है 14 points के साथ तो इस तरीके से कोलकाता नाइट वाइडर्स, सन्राइजर्स हैतराबाद, राजस्थान रोयल्स और रोयल चलेंजर्स बेंगडूरू ये वो चार टीम्स हैं जिन्नोंने IPL 2024 के प्लेउफ्स में ओफिशली कौलिफाय कर लिया है इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं IPL 2024 के प्लेउफ्स शिड्यूल के बारे में तो IPL 2024 के प्लेउफ्स में सबसे पहले कौलिफायर वन खेला जाएगा 21 माई को पॉइंट स्टेबिल की टॉप टू टीम्स के बीच में यानि की कोलगाता नाइट वाइडर्स और संद्वाइजर्स हैदराबाद के बीच एहंदाबाद के नरेंद्र मोधी स्केडियम में इंडियन टाइम के इसाब से शाम के साड़े साथ बजे से यानि की 7.30 पीम से अब जो टीम कॉलिफायर 1 मुकाबला जीतेगी वो IPL 2024 के फाइनल में डिरेक्ली कॉलिफाय कर जाएगी जबकि हाणने वाली टीम को एक और मौका मिलेगा फाइनल में पहुशने के लिए इसके बाद 22 माई को एलिमिनेटर मैच खेला जाएगा पॉइंट स्टेबिल पे नमबर 3 और नमबर 4 पर फिनिश करने वाली टीम्स के बीच में यानि की राजस्थान रोयल्स और रोयल चलेंजर्स बेंगलूरू के बीच एहम्दाबाद के नरेंद्र मोधी स्केडियम में इंडियन टाइम के इसाब से शाम के 7.30 बजे से यानि की 7.30 पीम से जो टीम एलिमिनेटर मैच जीतेगी वो कॉलिफायर 2 में पहुश जाएगी जबकि हाणने वाली टीम IPL 2024 से बाहर हो जाएगी इसके बाद 24 मई को कॉलिफायर 2 खेला जाएगा लूजर ओफ कॉलिफायर 1 वर्सेज विनर ओफ एलिमिनेटर के बीच चलनई के मेच इतमरम स्केडियम में इंडियन टाइम के इसाब से शाम के 7.30 बजे से यानि की 7.30 पी का फाइनल मैच खेला जाएगा 26 मई को विनर ओफ कॉलिफायर 1 वर्सेज विनर ओफ कॉलिफायर 2 के बीच चलनई के मेच इतमरम स्केडियम में इंडियन टाइम के इसाब से शाम के 7.30 बजे से यानि की 7.30 पीम से तो दोस्तों ये रही IPL 2024 के प्ले ओप से जुड़ी सभी जानतों गारी I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें और आप हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें पई पर दोस्तों आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स मीं ये जरूर बताएं कि आप IPL 2024 के play-offs के लिए कितना ज़दा excited हो और आपके हिसाब से कौन सी दो टीमे IPL 2024 के final में पहुचेंगी इसके इलावा cricket matches की fantasy playing level और cricket से जुड़ी हर छोटी बड़ी news and update सबसे पहले पाने के लिए आप हमें telegram channel पर जरू जोइन कर ले telegram channel का link आपको video के description box में मिल जाएगा so friends मिलते हैं आप से किसी नई और interesting वीडियो में till then take care, stay safe and goodbye